नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का StudyIQ PCS channel पर। मेरा नाम है अभिषेक और आज bihar ki khabar में हम डिस्कस करने वाले हैं Bihar के प्रमुख त्योहार यानी फेस्टिवल्स। तो ये वीडियो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं आपके एग्जाम में जिसमें कि आपके एक या दो क्वेश्चंस हमेशा फेस्टिवल से पूछ लेते हैं। तो वो वीडियो आज यहाँ पे कवर होने वाला है। इससे पहले, स्टार्ट करने से पहले, अगर आप तैयारी कर रहे हैं स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशंस की तो सबसे अच्छा मौका है, क्योंकि StudyIQ PCS जो है उसने लॉन्च किया है Foundation Sankalp batch six in state PCS examinations के लिए। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो सबसे अच्छा मौका ये है कि एडमिशन लेके आप तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। बीस सितंबर, बीस अक्टूबर है एडमिशन की लास्ट डेट, तो जल्दी से जाइए StudyIQ PCS की वेबसाइट में जाके इस कोर्स को परचेज कर लीजिएगा। इस कोड को लगाना मत भूलिएगा, ए के एस लाइव कोड, जिससे कि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। यहाँ पर ट्वेल्व फोर डबल नाइन ना होके ये बारह हज़ार में आपको ये कोर्स मिल जाएगा। Test series, content, answer writing, mentorship, ये सारी चीज़ें इसमें इंक्लूडेड हैं। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं यहीं से। पहला जो त्यौहार है वो आता है हमारा छठ फेस्टिवल का। सबसे इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है Bihar के लिए, और Bihar पे रहने वाले जितने भी लोग होंगे सब जानते होंगे कि छठ फेस्टिवल के लिए लोग कितनी छुट्टियां लेके आते हैं। चाहे वो जहाँ पे भी रहते हों अपने घर की तरफ ज़रूर आते हैं, और अगर नहीं आ पाते हैं तो जहाँ पर रहते हैं वहीं पर छठ फेस्टिवल को मनाते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है Bihar के लिए, और Bihar के साथ साथ Uttar Pradesh, झारखंड और West Bengal के लिए भी, लेकिन Bihar में सबसे ज़्यादा मनाया जाता है। पूर्वी Uttar Pradesh में हम कह सकते हैं इसकी भी इसको मनाया भी जाता है। You can see ये महिलाएं इसमें अर्घ्य देती हैं अपना, और किसके लिए मनाया जाता है ये? डेडिकेटेड रहता है सूर्य भगवान के लिए, गॉड सूर्य के लिए, भगवान सूर्य के लिए। और उनकी बहन का नाम है षष्ठी देवी, उन्हीं की बहन का नाम है षष्ठी देवी, और छठ मैया हम उन्हीं को बोलते हैं, छठ माता उन्हीं को बोलते हैं, उन्हीं के लिए इस फेस्टिवल को मनाया भी जाता है। इसकी एक विशेषता ये है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में आपसे एक स्टेटमेंट में ऐसा पूछ सकते हैं कि इसमें आइडल वर्शिप की जाती है, मतलब इसमें कोई भी मूर्ति पूजा जो है उसमें की जाती है, बट इसमें नहीं होती है। ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, मूर्ति पूजा इसमें नहीं होती है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है sixth day of Kartik month, मतलब कार्तिक मास की षष्ठी जो तिथि होती है उसमें मनाते हैं। हिंदी जो मंथ्स होते हैं उसमें आप जानते हैं कार्तिक मंथ होगा, और उसमें, और आप जानते हैं नेक्स्ट मंथ आने ही वाला है नवंबर मंथ में। आ, बहुत सारे लोग हैं जो कि दिवाली के बाद छुट्टियां बहुत लंबी सी लेके आते हैं और छठ त्यौहार मनाते हैं। ये चार दिन का फेस्टिवल होता है, चार दिन तक इसकी में सूर्य भगवान जो है उनकी वर्शिप की जाती है, उनकी पूजा की जाती है इसमें। और ये काफ़ी प्योर फेस्टिवल भी हम बोल सकते हैं Bihar के लिए, और पूरे साल भर Bihar के साथी जो हैं, Bihar के लोग जो होते हैं वो इस फेस्टिवल की का वेट करते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं छठ फेस्टिवल के बाद। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट आता है त्योहार बिहुला का। तो Bihula festival is also important, specially किस जिले में ये इंपॉर्टेंट है? ये भागलपुर जिले के लिए इंपॉर्टेंट है बिहुला, ठीक है। बिहुला भागलपुर जिले के लिए इंपॉर्टेंट है। Bihar में ये मनाया जाता है भागलपुर में, और किस मंथ में? जुलाई और अगस्त मंथ में, जुलाई और अगस्त मंथ में इसको मनाते हैं खासकर। आ, ये मनाया किस लिए जाता है? पारिवारिक सुरक्षा, सुरक्षा के लिए। पारिवारिक सुरक्षा मीन्स फैमिली सेफ्टी के लिए इसको मनाते हैं। और बेसिकली इसके पीछे एक कहानी है। कहानी यह है कि इसमें वैसे गॉडेस मनसा जो है इनकी इनकी पूजा की जाती है, मनसा देवी जो है उनकी पूजा की जाती है। और बेहुला और उनके पति लखिंदर या फिर लक्षिंदर, आप कभी भी गूगल पे सर्च करेंगे तो ये जो कथा चलती आ रही है उसमें बेहुला है और उनके जो पति है उनका नाम लखिंदर, लक्षिंदर दोनों नाम से मिलता है। इनके बीच की कथा है। स्टोरी ये है कि एक सांप है, उन्होंने काट लिया था, सांप देवता, सर्प देवता बोलते हैं, सर्प देवता है, उन्होंने आ, इनके पति को काट लिया था, तो आ, उनके पति की मृत्यु हो गई थी। बट ये ये जो बेहुला है इन्होंने अपने पति की जो को जीवन में वापस लेके आई थी वो आ, उनकी जो तपस्या है इसकी वजह से ऐसा हो पाया था। तो ये बिहुला फेस्टिवल मनाया जाता है भागलपुर में, Bihar में, और काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है उस क्षेत्र में ही है, ठीक है। इसी में Manjusha painting, as you can see here, Manjusha painting जो होती है इसका भी बहुत ही बड़ा महत्व होता है इस फेस्टिवल में। Manjusha art is also prominent in this festival time. In this Manjusha painting आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सर्प बना हुआ है एक, और ये मंजूषा पेंटिंग में इस कथा को प्रचलित किया जाता है, कथा को शो भी किया जाता है इस मंजूषा पेंटिंग के तौर पर। यू can see यहाँ पर सांप बना हुआ है और नीचे महिलाओं का दृश्य बना हुआ है, और ये आर्ट इसमें शो की जाती है, ठीक है। सेकंड फेस्टिवल हो गया हमारा। थर्ड फेस्टिवल पे आते हैं। थर्ड फेस्टिवल का नाम है मधुश्रावणी। थर्ड फेस्टिवल का नाम है मधुश्रावणी और ये मिथिला क्षेत्र में मनाया जाता है मेजरली, ठीक है। मिथिला क्षेत्र में मनाते हैं मेजरली। अब आपको पता होना चाहिए कि मिथिला क्षेत्र जो होता है वो होता कौन सा है। तो मिथिला क्षेत्र जो होता है, मिथिला क्षेत्र जो होता है, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूं, ये ईस्ट में महानंदा, ईस्ट में महानंदा, साउथ में गंगा, साउथ में गंगा और वेस्ट में गंडकी रिवर, गंडकी रिवर से घिरा हुआ जितना भी क्षेत्र मिलता है उस क्षेत्र को बोल देते हैं हम लोग मिथिला क्षेत्र। और इसमें बहुत सारे जिले आते हैं। आप लोगों को बताना है कमेंट बॉक्स में कि कौन कौन से जिले आते हैं इस मिथिला क्षेत्र में, और अगर आप उस ज़िले से बिलोंग करते हो तो वो भी ज़रूर लिख दीजिएगा, क्योंकि इससे काफ़ी क्लैरिटी मिलती है आप लोगों को भी और आपको आंसर्स में, मतलब उनके जो कमेंट्स आएंगे बाकी लोगों को भी, तो उससे भी पता चल पाएगा कि कौन कौन से जिले इस मिथिला रीजन में आते हैं, मिथिला क्षेत्र में आते हैं। यहीं पर मनाया जाता है मधुश्रावणी फेस्टिवल। और श्रावण लिखा हुआ है यहाँ पे, श्रावण मतलब सावन का महीना होता है, संस्कृत में इसको श्रावण बोल देते हैं, वैसे इसको हिंदी में सावन बोला जाता है। सावन के महीने में इसको मनाया जाता है और ये चौदह दिनों का चौदह दिनों का एक फास्ट होता है। महिलाएं जो होती हैं, जो कि विवाहित महिलाएं होती हैं, नवविवाहित महिलाएं होती हैं, और वो चौदह दिन का उपवास रखती हैं अपने मायके में जाकर, अपने मदर फादर जो होते हैं, माता पिता जो होते हैं, उनके घर में रहती हैं और वहाँ पर अपने जो फेस्टिवल मनाती हैं जाके और अपना वहाँ पे फास्ट करती हैं, उपवास करती हैं, व्रत रहता है उनका। तो ये काफ़ी प्रचलित है इस क्षेत्र में, मिथिला रीजन में। और मिथिला रीजन ऐसा नहीं है कि सिर्फ Bihar में है, कुछ पार्ट जो है इसका नेपाल तक भी एक्सटेंड हो जाता है। तो आ, हम ये कह सकते हैं कि बहुत बड़ा एक रीजन है, वहाँ पर प्रचलित भी है और बहुत समय से प्रचलित है। जो लोक कथाएं आती हैं इसमें, लोक कथाएं जो है वो बहुत सारी इसमें इंक्लूडेड रहती हैं। और यहाँ पर आप इमेज भी देख पा रहे होंगे, ये महिला है, नवविवाहित महिला है और ये मना भी रही हैं। तो ये मधुश्रावणी फेस्टिवल, ये Bihar का एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल हो गया, थर्ड वाला। इसके बाद आते हैं सामा चकेवा। सामा चकेवा भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है, इसमें भी बहुत सारी स्टोरीज जो हैं वो आ, रहती हैं इन सारे फेस्टिवल्स के बैकग्राउंड में। और आप जानते हैं कि जितने भी हिंदू फेस्टिवल्स होंगे, जितने भी हिंदू फेस्टिवल्स होते हैं, सब में कुछ ना कुछ स्टोरीज होती हैं और उन स्टोरीज़ का अपना एक महत्व रहता है कि आज के समय में हम उन स्टोरीज से क्या सीख सकते हैं। तो ये जो त्यौहार हैं, ये जैसे चाहे वो रक्षाबंधन का ही त्यौहार हो जो कि नॉर्मल हर जगह पे मनाए जाते हैं, रक्षाबंधन का त्यौहार हो या फिर इसके अलावा अभी कुछ समय पहले दशहरा हुआ था, दशहरा के बाद में अभी दिवाली भी आने वाला है, हर चीज़ का अपना अपना एक महत्व होता है और वो हर साल मनाया जाने वाला जो त्यौहार होता है उससे ये पता चलता है कि ये शिक्षा भी मिलती है और जनरेशन वाइज शिक्षा मिलती है। बाय the way, मतलब जो बूढ़े होते हैं या फिर जो माता पिता होते हैं वो अपने बच्चों को ये आ, जो शिक्षा है इसको ट्रांसफ़र करते हैं कि इन त्योहारों से, इन पर्वों से, इन उत्सवों से, फेस्टिवल से क्या शिक्षा मिलती है, उसे अपने जीवन में ग्रहण करना चाहिए। सामा चकेवा फेस्टिवल की बात करते हैं, ये कहाँ पे मनाते हैं? ये भी मिथिला क्षेत्र में मनाते हैं। ये भी मिथिला क्षेत्र का बहुत ही अच्छा एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है। अक्टूबर नवंबर के महीने में इसको मनाया जाता है और सिंबल है ये, ये एक सिंबल होता है लव का बिटवीन ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, भाई और बहन के बीच में जो प्यार है उसका प्रतीक होता है। इसके बीच पे, इसके पीछे भी एक स्टोरी है। स्टोरी ये है कि सामा जो है वो बेटी है कृष्ण भगवान की, ठीक है, सामा डॉटर ऑफ कृष्णा है एंड चकेवा जो है वो सन है कृष्ण भगवान के। स्टोरी के अकॉर्डिंग ऐसा होता है कि एक पर्सन थे वृंदावन में ही, उनका उनका नाम था चूडक।
एक पर्सन रहे हैं चूड़क, ठीक है, कहीं कहीं पे चूड़क लिखा रहता है, कहीं कहीं पे चुगला लिखा रहता है। तो चूड़क नाम से एक व्यक्ति हैं, उन्होंने क्या किया, वृंदावन में जब कृष्ण जी रहते थे और उनकी पूरी फैमिली रह रही थी, तो वहाँ पे उन्होंने वो गए कृष्ण जी के पास और उन्होंने बोला कि आपकी जो बेटी है सामा, वो उनके बारे में मिस इन्फॉर्मेशन दे दी। मिस इन्फॉर्मेशन मतलब कुछ गलत बातें बता दी जाके आ, कि आ, आपकी जो बेटी है वो जो आ, उपासक होते हैं, जो साधु होते हैं, उनके साथ कहीं पे उन्होंने देखा है उनको, ऐसे एक ऐसी स्टोरी बना दी। तो वो वैसे स्टोरी गलत थी, ठीक है। बट हुआ ऐसा कि ये बात सुन के श्री कृष्ण जी जो हैं उन्होंने आ, उनको शाप दे दिया, सामा को शाप दे दिया। तो शाप देने के बाद में क्या हो गया कि वो पक्षी बन गई, सामा जो है वो पक्षी बन गई। पक्षी बन गई तो इनके जो पति थे, ठीक है, इनके पति का नाम भी नोट कर लीजिए यहाँ पे, चूड़क, जिन्होंने मिस इन्फॉर्मेशन दी, इन्होंने मिस इन्फॉर्मेशन दिया, और इनके पति का नाम था चक्रवाक। सामा के पति का नाम है चक्रवाक। तो चक्रवाक जो है उन्होंने भी स्वेच्छा से, उनका ऐसा मन था कि भाई अगर मेरी वाइफ जो पक्षी बन चुकी हैं तो मैं भी पक्षी बन जाता हूं, तो पक्षी वो भी बन गए, स्वेच्छा से बन गए। इसके बाद चकेवा आते हैं, चकेवा भाई हैं, चकेवा भाई हैं इनके सामा के, और उन्होंने जब ये पता चला उन्हें कि मेरी बहन है वो मेरे पिताजी जो हैं कृष्ण जी, उनके शाप की वजह से पक्षी बन चुकी हैं, तो उन्होंने और कठिन तपस्या की, और तपस्या करने के बाद में जो श्री कृष्ण जी हैं वो काफ़ी प्रसन्न हुए। प्रसन्न होने के बाद में फिर से दोनों चक्रवाक और सामा फिर से अपने मनुष्य जो योनि होती है उसमें फिर से कन्वर्ट हो पाए, फिर फिर से वो बन पाए। तो ये सामा चकेवा एक स्टोरी है, आप देख पा रहे हैं। ये सारे फेस्टिवल्स के आ, को मनाने का एक जो तरीका होता है, ये आइडल्स मनाते हैं इस तरीके से, मूर्तियां बनाई जाती हैं और मूर्तियां बना के ये भाई बहन के प्यार को शो करने का एक प्रतीक होता है। इस तरीके से आप जानते हैं कि इस तरीके ऐसे बनाया जाता है। और जितने भी फेस्टिवल्स आप देखेंगे, हिंदू हिंदू फेस्टिवल जितने आप देखेंगे, पहले के समय में, आज के समय की तो बात छोड़ दीजिए, पहले के समय में जितने भी चीज़ें ये बनाई जाती थी कि ये गुड़िया जैसा बनाया जा रहा है या फिर सामा चकेवा का जो आइडल बनाया जा रहा है, ये सब नेचुरल जो चीज़ें होती थी उनसे बनाते थे। जैसे यहाँ पर घास दिखाई दे रही है, मूंज जैसा जो पार्ट होता है उससे उससे बनाया जाता था। आज के समय में तो प्लास्टिक जो है वो सब आ जाती हैं चीज़ें, इनका उपयोग उतना नहीं करना चाहिए। जैसे दिवाली भी है तो पहले हम बचपन में हम जानते थे कि जो लाइट्स जलाई जाती थी वो मोमबत्ती या फिर दिए जलाए जाते थे। आजकल तो चाइनीज़ लाइट्स का ज़माना आ चुका है। तो ये है कन्वर्जन ऐसा होता जा रहा है। लेकिन फिर भी बिहार में हम देख पा रहे हैं कि बिहार के जो फेस्टिवल्स हैं वो अभी भी लोग मनाते हैं और प्रचलित भी हैं काफ़ी इस टाइम पे भी। सामा चकेवा की बात हो गई।
नेक्स्ट फेस्टिवल पे आते हैं। अगला जो फेस्टिवल है वो है बुद्ध पूर्णिमा। बुद्ध पूर्णिमा आप जानते हैं, बुद्ध जयंती के रूप में इसको हम मनाते हैं। अप्रैल और मई के मंथ में इसको मनाया जाता है। अप्रैल या फिर मई, मई के मंथ में जब भी डेट डिसाइड होती है उस समय पे इसको मनाते हैं। और कहाँ पे मेजरली ये मनाया जाता है? महाबोधि टेम्पल, बोधगया में जो महाबोधि टेम्पल है वहाँ पे मनाया जाता है। और वहाँ पे जितनी भी बुद्ध की जो शिक्षाएं हैं, जो टीचिंग्स होती हैं, उनको, उनको हम फॉलो करते हैं। फॉलो करने के लिए, मतलब तो सबको फॉलो करनी चाहिए, सारी जो टीचिंग्स हैं वो सारी अच्छी ही टीचिंग्स हैं, लेकिन फिर भी उनको फॉलो करने के लिए बहुत दूर दूर से आप जानते हैं कि ये लोग भी आते हैं। और ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर और राष्ट्रीय स्तर पर जितने भी पर्यटक होते हैं वो वहाँ पर आते हैं बुद्ध पूर्णिमा को मनाने के लिए। किस जगह पे? महाबोधि टेम्पल बोध गया पे। और इनकी टीचिंग्स के अनुसार उनको पालन करने का एक प्रयास भी किया जाता है लोगों के द्वारा। और वहाँ पे कई प्रोसेशन भी निकालते हैं, मतलब इस तरीके से एक आइडल रख लिया उन्होंने उनका और वो प्रोसेशन निकालते हैं पूरे रास्ते भर जाके, इस तरीके से मनाया जाता है बुद्ध पूर्णिमा। अगले फेस्टिवल पर आते हैं। अगला है नागपंचमी। नागपंचमी ये ऑब्जर्व किया जाता है, ये मनाया जाता है कब? श्रावण, सावन के महीने में मनाया जाता है। सावन के महीने में आप जानते हैं कि सावन का महीना होता है, उस टाइम पे सांप जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा निकलते भी हैं। तो सांपों की सुरक्षा के लिए श्रावण में नाग देवता, नाग देवता को प्रसाद चढ़ाकर यह त्यौहार मनाया जाता है। आप जानते भी होंगे इसके बारे में, और काफ़ी ज़्यादा ये फेमस भी है इन बिहार। ठीक है, नाग देवता को मनाया जाता है, स्नेक गॉड को। अगला फेस्टिवल आता है हमारा, वो है हरतालिका तीज। आपने सुना होगा, ये सारे फेस्टिवल्स ऐसे होते हैं कि आपने जीवन भर में कभी ना कभी तो सुना ही होगा, लेकिन ये इसके पीछे की स्टोरी क्या होती है, कौन मनाता है, किसके लिए मनाया जाता है, वो सारी यहाँ पर इन्फॉर्मेशन आपको दी जा रही है। हरतालिका तीज जो है वो मनाई जाती है वुमेन्स के द्वारा जो कि मैरिड होती हैं महिलाएं, भाद्रपद की तृतीया को। किस समय? भाद्रपद, यहाँ पे हिंदी जो मंथ्स हैं उनके नाम यहाँ पे लिखे हुए हैं। भाद्रपद की जो तृतीया को मनाती हैं और ये बरगद के पेड़ के पास व्रत रखकर ये इसको सेलिब्रेट किया जाता है। भगवान शिव और देवी पार्वती से सुखी वैवाहिक जीवन की कामना की जाती है, प्रार्थना की जाती है। तो जितनी भी वैवाहिक महिलाएं हैं और जो लोग भी इस वीडियो को इस समय पे देख रहे होंगे, जो मैरिड भी हो सकते हैं, अनमैरिड भी होंगे, डेफिनेटली फ्यूचर में कभी ना कभी ऐसा हो सकता है कि आप इस, इसे मनाएंगे, क्योंकि आप अगर बिहार से बिलोंग करते हैं तो फेस्टिवल्स की अलग एक वैल्यू रहती है बिहार में, और इसको भी हरतालिका तीज जो है वो मनाया जाता है बिहार में अच्छे से। बरगद के पास बैठकर इसको भगवान शिव और पार्वती से सुखी वैवाहिक जीवन की कामना भी की जाती है, ये उसकी प्रार्थना में इंक्लूडेड रहता है। और बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती हैं साथ में, वैवाहिक जीवन जिनका रहता है वो उनके द्वारा। अगला है जीतिया। जीतिया ये किसके द्वारा मनाया जाता है, किसके लिए मनाया जाता है? इससे पहले हमने देखा वो था मैरिड जो वुमेन होती हैं वो अपने फैमिली जो होती है उसके या फिर अपने जो हस्बैंड्स होते हैं उनके लिए मनाते हैं। जीतिया जो फेस्टिवल है वो मनाया जाता है विवाहित महिलाओं द्वारा विवाहित महिलाओं द्वारा अपने पुत्रों की लंबी आयु के लिए, यहां पर ध्यान दीजिएगा, यहां पर पुत्रों की लंबी आयु के लिए ये जो त्योहार है वो मनाया जाता है जितिया, और इसमें निर्जला व्रत होता है, बिना पानी कठोर उपवास शामिल रहता है। तो यहां पर निर्जला रहता है, निर्जला व्रत फॉलो किया जाता है। विवाहित महिलाएं जो रहती हैं उनके अपने बच्चों के लिए करती हैं, अपने पुत्रों के लिए करती हैं। ये Bihar झारखंड में प्रचलित जीवित पुत्रिका व्रत का धार्मिक महत्व भी बहुत ज़्यादा होता है, ये आप जानते भी हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, अब कुछ ऐसे फेस्टिवल्स हैं जो कि काफ़ी फेमस है, आप देख लीजिए यहाँ पे सब कुछ लिखा भी हुआ है इसके बारे में। वट सावित्री, वट सावित्री जो है it is celebrated by the विवाहित महिलाएं, मतलब मैरिड वुमेन जो होती हैं उनके द्वारा इसको मनाया जाता है अपने पति की लंबी आयु के लिए। ठीक है, कहाँ पे? इन मिथिला, मिथिला क्षेत्र में इसको मनाते हैं। अपने पतियों की लंबी उम्र के लिए बरगद के पेड़ के नीचे पूजा की जाती है। ये वट सावित्री, वट मतलब बरगद, ठीक है, बरगद का जो वृक्ष होता है इसी को वट बोलते हैं, और इसी के नीचे जो पूजा की जा रही है, और ये कौन करती हैं? विवाहित महिलाएं करती हैं। मिथिला की जो महिलाएं होती हैं, सुहागिन होती हैं, वो ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष अमावस्या को अपने पतियों की लंबी उम्र के लिए इस फेस्टिवल को मनाती हैं। Next is Makar Sankranti. Makar Sankranti आप जानते हैं ये एक, ये जनवरी में मनाया जाता है, मेजरली तेरह चौदह जनवरी ही डेट रहती है। हार्वेस्ट फेस्टिवल है ये, ठीक है, ये एक फसल उत्सव होता है। और जनवरी में राजगीर और मंदार हिल्स, मंदार की जो पहाड़ियां हैं, राजगीर और मंदार की जो पहाड़ियां हैं, इसमें प्रसिद्ध मकर संक्रांति मेले के साथ पूजा प्रार्थना और पवित्र स्नान भी जुड़ा रहता है इसी के साथ में। तो ये मकर संक्रांति एक बड़े लेवल पे, वैसे तो हर जगह मनाया जाता है, यूपी में भी मनाते हैं, Bihar में भी मनाते हैं, लेकिन बड़े लेवल पे जब स्नान की बारी आती है, मतलब स्नान भी किया जाता है, पवित्र स्नान, साथ में उसमें मेला भी लगता है, तो बड़े लेवल पे Bihar में लगता है। किन जगहों पर? मंदार हिल्स, मंदार पहाड़ियों वाले क्षेत्रों में और राजगीर वाला एरिया है। और मंथ्स कौन सा है इसमें? जनवरी महीना, जनवरी महीना जो कि ठंड का एक महीना रहता है, फसल उत्सव के रूप में इसको मनाते हैं। मकर संक्रांति हो गया। अब नेक्स्ट आते हैं अनंत चतुर्दशी। अनंत चतुर्दशी ये विष्णु भगवान, ठीक है, लॉर्ड अनंत मतलब Lord Vishnu, worship of Lord Anant, भगवान अनंत या फिर विष्णु के भाद्रपद के चौदहवें दिन इसकी पूजा, इनकी पूजा की जाती है। उनके बाद कलाई पर पवित्र धागा जो कि कलावा बोला जाता है वो भी बांधा जाता है। अनंत चतुर्दशी किस भगवान से, किन भगवान से रिलेटेड है? विष्णु भगवान से। ये इंपॉर्टेंट चीज है भाई यहाँ पे। फिर आते हैं देवोत्थानी, देवोत्थान एकादशी बोलते हैं इसको। देवोत्थान एकादशी जो है वो भी लॉर्ड विष्णु के लिए ही मनाई जाती है। तो यहाँ पर दोनों जो विष्णु फेस्टिवल्स हैं वो सारे मैंने यहाँ पर एक ही साथ लिख दिए हैं, आपको याद रहेंगे। Celebrated on Kartik month eleventh day, Kartik माह के ग्यारहवें दिन ये मनाया जाता है, कार्तिक माह के ग्यारहवें दिन मनाया जाता है, तो जो भगवान विष्णु के चार महीने की निद्रा से जागने का प्रतीक है, चार महीने की निद्रा से जागने का, ये इंपॉर्टेंट है भाई।
यहाँ पे मिक्सअप मत मत कर दीजिएगा, अनंत चतुर्दशी है और ये देवोत्थान एकादशी है, विष्णु भगवान के लिए ही है, लेकिन यहाँ पर ये जो उनकी निद्रा है उससे जागने के लिए मनाते हैं, वहाँ पर अलग तरीके से मनाते हैं उसको, वर्शिपिंग की जाती है उसको। नेक्स्ट हमारा एक क्वेश्चन आता है यहाँ पे, सारे यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। नेक्स्ट यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है, which of the following festivals is related to fasting by women for their husband. आपको ये बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा त्योहार जो है वो महिलाओं द्वारा अपने पति के लिए उपवास करने से संबंधित है, पतियों के लिए, ना ही अपने ना कि अपने पुत्रों के लिए, पतियों के लिए उपवास करने से संबंधित है। इस प्रश्न का जो उत्तर है वो भी अपने इस कमेंट बॉक्स में आंसर दे दीजिएगा। बहुत सारे आंसर्स आप लोगों ने दिए भी हैं और इंटरैक्टिव जो वीडियो को बनाना होता है वो आपने इस चीज़ को प्रूफ करके दिखाया है। इस वीडियो में मैंने आपसे दो प्रश्न पूछे हैं, एक पूछा है मिथिला क्षेत्र का और दूसरा पूछा है इस प्रश्न का। इसका आंसर आपको बताना है ए, बी, सी या डी में से कौन सा आंसर होगा, बताइएगा। अगर आपने इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना है, आपको इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, learn and grow with Abhishek, यहाँ से मिल जाएगा। कल का जो वीडियो था उसका मैंने पीडीएफ डाल दिया है मेरे इस चैनल पे। इसके अलावा डिस्कशन ग्रुप भी है, ईमेल आईडी भी है और साथ में क्यूआर कोड भी है, या इसको भी आप स्कैन करके डाउनलोड कर सकते, इसमें ज्वाइन हो सकते हैं टेलीग्राम चैनल पर। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद। और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स दे रहे हैं आप लोग, काफ़ी अच्छा प्यार दे रहे हैं। bihar ki khabar की सीरीज़ को ऐसे ही बनाए रखिएगा।